सुप्रभात बच्चों, आज हम हिंदी विषय का अध्ययन करेंगे, जिसके अंतर्गत हम पाठ दो में उचित शब्द छांट कर खाली स्थान भरे, ये वाला करेंगे, ठीक है? अब जैसे फर्स्ट के अंदर दे रखा है मत, क्या दे रखा है? मत। अब इसमें आपके पास ये दो शब्द दे रखे हैं, जिसके अंतर्गत आपको क्या करना है, इन दोनों शब्द में से जो शब्द यहाँ आएगा और वाक्य, ऐसा वाक्य बनाना जिससे, जिसका कोई मतलब हो। जैसे हम यहाँ पे अगर लिख दें, इस, अगर हम इस खाली जगह के अंदर रथ लिख देंगे तो क्या बन जाएगा? रथ मत। अब रथ मत तो कुछ नहीं होता है तो, और अगर हम ये फर्स्ट वाला लिख देंगे डर, तो ये क्या बन जाएगा? डर, डर मत। तो डर मत, ये तो वाक्य सही है, तो डर मत जो है वो आएगा इसके अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर ये फर्स्ट वाला जो है वो सही होगा। सेकंड में है रथ पर चढ़, रथ पर चढ़, तो इसमें रथ पर भर तो आएगा नहीं, क्योंकि रथ पर भर, रथ पर कोई भरते नहीं है, रथ पर चढ़, तो कौन सा वाला आ जाएगा? रथ पर चढ़। तो इसमें जो सेकंड वाला है चढ़, वो सही रहेगा, सही आएगा इसके अंदर। अब थर्ड है जय कर। अब इसमें फर्स्ट वाले में तो दे रखा है जय कर, तो जय कर ये तो मतलब ये जो वाक्य है वो एकदम सही है, लेकिन अगर हम इसकी जगह यहाँ पे लिख देंगे सच कर, तो सच कर जो है वो सही नहीं होगा। तो फर्स्ट वाला इसमें लिखेंगे जय कर। इस फोर्थ वाले में है जल भर। अब इसमें अपने पास दो शब्द दे रखे हैं, भर और चल दोनों, तो जल चल, जल चलता नहीं है तो ये तो इसका तो कोई मतलब नहीं होगा, लेकिन जल भर, अगर ये फर्स्ट वाला लिख देंगे जल भर, तो जल को तो भरते हैं, तो ये वाला जो वर्ड है, ये जो शब्द है वो सही होगा, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, सब जगह आपके सबके सामने जो है दो शब्द दे रखे हैं, उसमें से आपको जो सही शब्द है वो यहाँ पे खाली जगह में लिखना है और वाक्य पूरा करना है, और वाक्य ऐसा पूरा करना है जिसका कोई ना कोई मतलब हो, ठीक है। जैसे फर्स्ट वाले में हमने लिख दिया डर मत, ठीक है। सेकंड वाले में हमने लिखा रथ पर चढ़, भर नहीं आएगा, रथ पर भर नहीं आएगा, रथ पर चढ़। थर्ड वाले में है जय कर, ठीक है। थर्ड वाले में हम क्या करेंगे, जय कर। और जो लास्ट है फोर्थ, उसमें हम लिखेंगे जल भर, जल चल तो होगा नहीं, जल भर। ओके बच्चों, अब आपको ये अपना काम जो है वो आपको अपनी फेयर नोटबुक में करना है, ठीक है। Thank you.